विजाई के 10 से 12 दिन बाद संपूर्ण कुट्टी कबक जाल से ढख जाता है कबक जाल से ढखी कुट्टी पर बटन मश्रूम की भाती केसिंग का परियोग करें केसिंग के लिए दो वर्ष पुराना गोबर की खाद काफी उपयोगी होता है केसिंग पदार्थ को परियोग करने से पहले उसमें से कंकर एवं घास पात या अन्य चीज निकाल दे इसके बाद इसके शोधन के लिए 4 परतिशत फार्मेल डिहाइड का छिरकाओ करके शोधन करें शोधन की परकिरिया एक सप्ता पहले कर लें और प्रतेक दीन उसे उपर नीचे मिला कर ढखें तयार केसिंग मिर्दा कबक जाल को 2-3 सेंटिमीटर मुटाई से ढखें इसके बाद थैले को उत्पादन ग्री में रख दें केसिंग परकिरिया पूर्ण करने के बाद मश्रूम की अधीक देखभाल करनी पड़ती है प्रती दीन थैलों का नियमित निरिक्षण करें थैलों में नमी का जायजा लेते रहें और अब शक्ता अनुसार पानी का छिरकाओ करें